आज के इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं सत्रह सौ सत्तावन से लेकर सत्रह सौ बहत्तर के मध्य का इतिहास। आधुनिक भारत का ये दूसरा वीडियो है और पहले वीडियो में मैंने पढ़ाया था भारत में विदेशी कंपनियों के आगमन के बारे में। तो आइए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और पढ़ते हैं सत्रह सौ सत्तावन से लेकर सत्रह सौ बहत्तर के मध्य का इतिहास। तो सबसे पहले बात करते हैं रॉबर्ट क्लाइव के इतिहास पर। 1742 में Robert Clive East India Company में एक क्लर्क के रूप में भर्ती हुई थी, परंतु अपनी योग्यता के बल पर सत्रह सौ इक्यावन में अंग्रेजी सेना में कैप्टन के पद पर और सत्रह सौ सत्तावन में उन्हें बंगाल का गवर्नर बनाया गया था। रॉबर्ट क्लाइव को यहाँ आपको बहुत अच्छे से याद रखना है क्योंकि यही वो शख्स था जिसने अंग्रेजी सत्ता की नींव रखी थी, तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो सत्रह सौ बयालीस में Robert Clive East India Company में एक क्लर्क के रूप में भर्ती हुई थी, लेकिन कहते हैं अपनी योग्यता के बल पर उन्होंने गवर्नर का पद भी हासिल कर लिया था। भारत में अंग्रेजी सत्ता को स्थापित करने का जो श्रेय है वो रॉबर्ट क्लाइव को ही दिया जाता है। ये आपको विशेष तौर पर याद रखना है क्योंकि रॉबर्ट क्लाइव के ही द्वारा सबसे जो पहला युद्ध हुआ था, प्लासी का युद्ध हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में, वो जीता गया था। उस युद्ध से अंग्रेजों की जो पकड़ थी वो बंगाल में बहुत ही मजबूत हो गई थी और वहीं से उन्होंने धीरे धीरे करके अपना विस्तार शुरू कर दिया था। तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व रॉबर्ट क्लाइव ने ही किया था और इस युद्ध से अंग्रेजों ने भारत में अपने शासन की पहली सीढ़ी पर कदम रख लिया था। प्लासी का युद्ध बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला और बंगाल में ईस्ट इंडिया कंपनी के गवर्नर रॉबर्ट क्लाइव के मध्य में हुआ था। अगर आपको प्लासी युद्ध के बारे में कंप्लीट जानकारी चाहिए तो इससे पहले वाले वीडियो में मैंने सिराजुद्दौला के बारे में पढ़ाया था, मीर कासिम के बारे में पढ़ाया था, मीर जाफर के बारे में पढ़ाया था, तो वो वाला वीडियो देख लीजिए, उसमें मैंने कंप्लीट जानकारी दी है। वो वीडियो आपको या तो इस वीडियो के अंत में मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक मिल जाएगी, तो वहां से जाके आप उसे देख सकते हैं। इस युद्ध में सिराजुद्दौला की हार हुई थी क्योंकि उनके सेनापति मीर जाफर और दीवान दुर्लभ राय ने धोखा दे दिया था। नवंबर सत्रह सौ उनसठ में बेदरा का युद्ध हुआ था। किस किस के मध्य में हुआ था? रॉबर्ट क्लाइव और डचों के मध्य में हुआ था। इसमें जीत किसकी हुई थी? रॉबर्ट क्लाइव की हुई थी। और ऐसा माना जाता है कि बेदरा युद्ध से ही भारत में जो डच रह रहे थे उनका पतन शुरू हो गया था। फरवरी सत्रह सौ साठ में कुछ स्वास्थ्य कारणों के चलते रॉबर्ट क्लाइव वापस इंग्लैंड चले गए थे। रॉबर्ट क्लाइव का पहला कार्यकाल सत्रह सौ सत्तावन से लेकर सत्रह सौ साठ के मध्य में था। रॉबर्ट क्लाइव का ये पहला कार्यकाल था और दूसरे कार्यकाल के बारे में मैं अभी आगे आपको पढ़ाऊंगा।
अब बात करते हैं वेंसीटार्ट के इतिहास पर। 1760 में वेंसीटार्ट को बंगाल का नया गवर्नर बनाया गया, लेकिन बंगाल के नवाब मीर जाफ़र ने उनका स्वागत नहीं किया था, जिससे वेंसीटार्ट नाराज़ हो गए थे। वेंसीटार्ट ने मीर जाफ़र को हटा के उसके दामाद मीर कासिम को बंगाल का नया नवाब बना दिया था। हालाँकि इसकी जानकारी मैंने अपने पिछले वाले वीडियो में बहुत ही अच्छे से दी है, अगर आपने देखा होगा तो आपको ज़रूर मालूम होगा। सत्रह में मीर कासिम के आदेश पर उसके एक जर्मन अधिकारी समरू ने पटना में कई अंग्रेज़ अधिकारियों और भारतीय जमींदारों की हत्या कर दी थी, जिसे भारतीय इतिहास में पटना हत्याकांड के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर आपको क्या समझना है कि सत्रह में मीर कासिम के ही आदेश पे किसने एक जर्मन अधिकारी शमरू ने कुछ अंग्रेज़ अधिकारी थे और कुछ भारतीय जमींदार थे तो उनकी हत्या कर दी थी कहाँ पे? पटना में। और इसी को पटना हत्याकांड कहा जाता है। और यह हत्याकांड किसके कहने पे किया गया था? मीर कासिम के कहने पे किया गया था। इस हत्याकांड से भयभीत होकर मीर कासिम ने क्या किया था कि अवध के नवाब शुजाउद्दौला की यहाँ पे शरण ली थी। इसी समय वेंसीटार्ट ने क्या किया कि मीर जाफ़र को दोबारा से बंगाल का नवाब बना दिया था और कुछ इतिहासकार ऐसा मानते हैं कि इसी हत्याकांड से बक्सर के युद्ध की नींव पड़ी थी। उधर मीर कासिम ने क्या किया कि अवध के नवाब शुजाउद्दौला और दिल्ली के शासक शाह आलम द्वितीय के साथ मिलकर एक संयुक्त सेना बनाई और बंगाल के नवाब मीर जाफ़र तथा बंगाल के अंग्रेज़ गवर्नर वेंसीटार्ट के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी थी। हालाँकि इसकी डिटेल से जानकारी मैंने अपने पिछले वाले वीडियो में बहुत अच्छे से दी है आपको, तो वो वीडियो आप लोग देख लीजिए, उसमें बहुत अच्छे से मैंने समझाया है, एक एक पॉइंट को समझाया है। वेंसीटार्ट ने मीर जाफ़र के साथ मिलकर एक सेना बनाई जिसका सेनापति हेक्टर मुनरो को बनाया गया था। 22 से 23 अक्टूबर सत्रह को बक्सर का युद्ध हुआ था और इस युद्ध में अंग्रेज़ों की जीत हुई थी और इस युद्ध के समय अंग्रेज़ गवर्नर कौन था? वेंसीटार्ट था। ये आपको यहाँ पे विशेष तौर पे याद रखना है। बक्सर युद्ध के बाद बंगाल की वास्तविक सत्ता ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों में पहुँच गई थी। आधी सत्ता तो प्लासी के युद्ध के बाद पहुँच गई थी और बाद बाकी जो सत्ता बची थी वो बक्सर युद्ध के बाद पहुँच गई थी। तो इस तरह से बंगाल में अंग्रेज़ों की सत्ता स्थापित हुई। वेंसीटार्ट का कार्यकाल 1760 से लेकर 1765 के मध्य में था। अब बात करते हैं रॉबर्ट क्लाइव के दूसरे कार्यकाल पर। 1765 में क्या हुआ कि रॉबर्ट क्लाइव को दोबारा से बंगाल का गवर्नर और कलकत्ता की जो सिलेक्ट कमेटी थी उसका अध्यक्ष बनाया गया था। 1765 में ही मीर जाफ़र की मृत्यु हो गई थी और मीर जाफ़र की मृत्यु के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने क्या किया था कि उसके पुत्र नज्म उद्दौला को बंगाल का नवाब बनाया, लेकिन सारे अधिकार अपने पास रख लिए थे।
इस तरह से बंगाल में द्वैत शासन की स्थापना हुई, जिसमें नवाब का काम केवल बंगाल में शासन करना था और ईस्ट इंडिया कंपनी का जो काम था वो राजस्व वसूलना, सेना संबंधी कार्य और विदेशी मामलों के कार्यों की देखरेख करना, ये किसका काम था? ईस्ट इंडिया कंपनी का काम था। तो द्वैत शासन क्या होता है? दोहरा शासन। एक तरफ तो बंगाल का नवाब शासन कर रहा था और दूसरी तरफ ईस्ट इंडिया कंपनी अपना शासन कर रही थी। तो यहाँ पर दो सरकारें चल रही थी बंगाल में, तो इसी को इतिहास में द्वैत शासन कहा गया है, यानी कि दोहरा शासन। इसी को इतिहास में द्वैत शासन कहा गया है, जो सर्वप्रथम बंगाल में लागू हुआ था। ये एक बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि द्वैत शासन सबसे पहले कहाँ लागू हुआ था? बंगाल में लागू हुआ था। 12 अगस्त 1765 को क्या हुआ कि रॉबर्ट क्लाइव और शाह आलम द्वितीय के मध्य में इलाहाबाद की पहली संधि हुई थी। ये पहली संधि कब हुई थी? 12 अगस्त 1765 को हुई थी। और किस किस के मध्य में हुई थी? रॉबर्ट क्लाइव और शाह आलम द्वितीय के मध्य में हुई थी। और इसके तहत रॉबर्ट क्लाइव को बिहार और उड़ीसा की दीवानी प्राप्त हुई थी। और इस तरह से द्वैत शासन की जो व्यवस्था थी वो बंगाल से बिहार और उड़ीसा में भी स्थापित हो गई थी। 16 अगस्त 1765 को रॉबर्ट क्लाइव और अवध के नवाब शुजाउद्दौला के मध्य में इलाहाबाद की दूसरी संधि हुई थी। और इस संधि से रॉबर्ट क्लाइव को अवध में मुफ्त व्यापार करने का अधिकार तथा अवध में अंग्रेजी सेना रखने का अधिकार भी प्राप्त हो गया था। अवध के बारे में मैं आपको पढ़ा चुका हूं, अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो वो वीडियो इस वीडियो के अंत में आपको मिल जाएगा, तो उसे आप जरूर देखें। उसी में मैंने अवध का सारा इतिहास पढ़ाया है। 1765 में ही रॉबर्ट क्लाइव ने ईस्ट इंडिया कंपनी में फैले भ्रष्टाचार को रोकने के लिए सभी अधिकारियों और सैनिकों को एक प्रतिज्ञा पत्र पर हस्ताक्षर करने का आदेश दिया था, जिसका सैनिकों ने विरोध किया था। इसी विरोध को इतिहास में श्वेत विद्रोह का नाम दिया गया है। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। ईस्ट इंडिया कंपनी में जो भ्रष्टाचार फैला हुआ था तो उसको खत्म करने के लिए रॉबर्ट क्लाइव ने क्या किया था कि एक प्रतिज्ञा पत्र पर हस्ताक्षर करवाए थे सभी अधिकारियों के और सभी सैनिकों के। अधिकारियों ने तो कर दिया था, लेकिन कुछ अधिकारियों ने विरोध भी किया था और सैनिकों ने सबसे ज्यादा विरोध किया था, क्योंकि सबसे ज्यादा भ्रष्टाचार जो करते थे वो सैनिक ही करते थे। सैनिकों ने इसका विरोध किया और इसी को इतिहास में श्वेत विद्रोह का नाम दिया गया था। रॉबर्ट क्लाइव के आदेश पर अधिकतर ईस्ट इंडिया कंपनी के सैनिकों ने त्यागपत्र दे दिए थे और रॉबर्ट क्लाइव ने क्या किया था कि सभी के त्यागपत्र को स्वीकार कर लिया था और फौरन मद्रास से नए सैनिक बुलाए थे। रॉबर्ट क्लाइव ने सैनिक सुधार के लिए क्लाइव फंड नामक एक संस्था की स्थापना भी की थी, जिससे सैनिकों को सेवानिवृत्ति के बाद कुछ पेंशन भी मिल सके। 1767 में रॉबर्ट क्लाइव वापस इंग्लैंड चले गए थे और 2 नवंबर 1774 को रॉबर्ट क्लाइव ने आत्महत्या कर ली थी। तो इस तरह से रॉबर्ट क्लाइव का ये जो दूसरा कार्यकाल था वो भी समाप्त होता है।
और रॉबर्ट क्लाइव का दूसरा कार्यकाल 1765 से सत्रह सौ सड़सठ के मध्य में था। अब बात करते हैं बरेलास्ट या बलसट के इतिहास पर। कुछ इतिहासकारों ने बरेलास्ट नाम लिखा है तो कुछ इतिहासकारों ने बलसट नाम लिखा हुआ है। सत्रह सौ सड़सठ में बरेलास्ट को बंगाल का गवर्नर बनाया गया था। इसके समय में प्रथम मैसूर युद्ध हुआ था। मैसूर के बारे में आपको पढ़ा चुका हूँ, बहुत ही डिटेल से मैंने पढ़ाया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो वो वीडियो इस वीडियो के अंत में मिल जाएगा, तो उसे आप जरूर देखें। सत्रह सौ उनहत्तर में बरेलास को वापस इंग्लैंड बुला लिया गया था। बरेलास के शासनकाल में कोई भी विशेष कार्य नहीं हुआ था जो प्रतियोगी परीक्षा में पूछा जाए आपसे, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे ज़्यादा जानकारी इनके कार्यकाल की दी नहीं है। और बरेलास का जो कार्यकाल था वो सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर के मध्य में था। अब बात करते हैं कार्टियर के इतिहास पर। कार्टियर को सत्रह सौ उनहत्तर में बंगाल का गवर्नर बनाया गया था और कार्टियर के समय में एक घटना हुई थी सत्रह सौ सत्तर में, बंगाल में भीषण अकाल पड़ा था और सत्रह सौ बहत्तर में कार्टियर का जो कार्यकाल था वो समाप्त हो गया था। उसके स्थान पर वॉरेन हेस्टिंग्स को गवर्नर बनाकर भेजा गया था। कार्टियर का कार्यकाल सत्रह सौ उनहत्तर से लेकर सत्रह सौ बहत्तर के मध्य में था। तो इस वीडियो में सत्रह सौ सत्तावन से लेकर सत्रह सौ बहत्तर के मध्य में जितने भी अंग्रेज गवर्नर हुए बंगाल में, उन सभी के इतिहास को मैंने पढ़ाया और ख़ास तौर पे उन चीज़ों को पढ़ाया है जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। और जो लोग अपने नोट्स बनाना चाहते हैं तो उनके लिए डिस्क्रिप्शन में Website की लिंक दी गई है, तो वहां से जाके वो लोग अपने नोट्स बना सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।